नमस्कार, मेरा नाम सुसन्ना एक्का है और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए प्रार्थना करूंगी जो कि एक चंगाई प्रार्थना होने को जा रही है, एक सामर्थी प्रार्थना जिसे सुनने के बाद अपने आप अपने हर बीमारी परेशानियों से, पैसे से संबंधित समस्याओं से, चाहे बुरे सपने से, बुरी आदतों से, हर तरह से जो भी परेशानी आपके जीवन में है वो सब से आप आज़ाद होंगे। आपका विश्वास के द्वारा ये होगा। तो इसलिए इस प्रार्थना को ज़रूर पूरा सुने, इसको स्किप मत करिएगा, क्योंकि अगर आप विश्वास के साथ इस प्रार्थना को सुनेंगे तो आपके लिए ही ये भला होगा और परमेश्वर आपको चंगाई देंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऑल नोटिफिकेशंस भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि आने वाले समय में जो मैं वचन बताती हूँ, जो शेयर करती हूँ, तो उसको आप गहराई से सुन सकते हैं, समझ सकते हैं और अपने जीवन में लागू कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में वीडियो में प्रार्थना करने से पहले सबसे पहले वचन के द्वारा हम जानेंगे, जिस तरह से लूका सत्रह अध्याय का छः में लिखा है, प्रभु ने कहा, यदि तुमको राई के दाने के बराबर भी विश्वास होता तो तुम इस शहतूत के पेड़ से कहते कि जड़ से उखड़कर समुद्र में लग जा, तो वह तुम्हारी मान लेता। आमीन। तो इस वचन के द्वारा परमेश्वर हमें यही कहना चाह रहे हैं कि अगर आपका विश्वास राई के दाने के बराबर भी है, राई का दाना बहुत छोटा सा होता है, और अगर आपका विश्वास इतना थोड़ा सा भी है तो भी आपके जीवन में काम होगा। अगर आप थोड़ा सा भी yeshumasih पर विश्वास करते हैं कि हाँ मेरी परेशानियां दूर हो जाएंगी, मैं बिल्कुल चंगा हो जाऊंगा, दुष्टात्मा से आज़ाद होऊंगा, हर जादू टोना ख़त्म होगा, तो आपको परमेश्वर चंगाई देंगे। जब प्रार्थना करूँ तो आपको अंगीकार करना है कि परमेश्वर मैं इस परेशानी से आज़ाद हो चुका। जैसे आपको कोई बुरी आदत है नशा की, तो मैं इस नशा से आज़ाद हो चुका हूँ, विश्वास करता हूँ। या आपको बार बार अंगीकार करना है, विश्वास से प्रार्थना को सुनना है और सुनने के बाद इसे रिसीव करना है, आमीन, हालेलुया बोलकर, ताकि ये प्रार्थना आपके जीवन में सफलता का कारण हो, आपके जीवन में एक चंगाई पाने का कारण हो सके। आप लोगों के लिए जब मैं ये प्रार्थना करूँ तो अपने हाथों को उठा कर रखिएगा और आंखों को खोल कर रखना है विश्वास के साथ। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, आपकी उपस्थिति में आते हुए पिता हम अपने हर गुनाह के लिए माफ़ी चाहते हैं, जो भी हमसे जाने अनजाने में गुनाह हुआ है पिता, जो इस भाई बहन भी जो ये वीडियो को, जो ये प्रार्थना को सुन रहे हैं पिता, विश्वास के साथ इनसे भी जो गलतियां हुई आप इसे माफ़ करें पिता। इनके पाप के बोझ को इनके ऊपर से हटा दे पिता। इनके ऊपर चाहे किसी भी तरह का श्राप है, बंधन है, पूर्वजों का श्राप है, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए, टूट जाए yeshumasih के सामर्थी नाम में। पिता परमेश्वर धन्यवाद करते हैं आपका कि आपने इन भाई और बहन को अगुवाई किया कि इस प्रार्थना को विश्वास से सुने पिता। आज जैसा इनका विश्वास है वैसा इनके लिए पूरा होने पाए पिता। हालेलुया। पिता परमेश्वर, यदि इनके शरीर में कोई भी बीमारी है पिता, किसी भी तरह का शरीर में दर्द है, चाहे आँख में दर्द है, पेट दर्द, पीठ दर्द, सिर दर्द, शरीर के किसी भी अंग में दर्द है, वो दर्द बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाए yeshumasih के सामर्थ्य नाम में। क्योंकि वचन में लिखा है आप हमारे हड्डी हड्डी की रक्षा रखवाली करते हैं, उसमें से एक भी टूटने नहीं पाएगी। इसलिए पिता आप इन्हें तंदुरुस्त करें, इनके शरीर में बल दे, ताकत दे, सामर्थ्य दे और इनके हड्डी हड्डी में आपकी अनॉइंटिंग हो यीशु मसीह के नाम में। हे पिता परमेश्वर, और इनके जो भी बीमारी है पिता, चाहे कैंसर है, डायलिसिस चलता है, डायलिसिस इनका चल रहा है, खून चढ़ता है, चाहे स्किन एलर्जी है, फोड़ा है, फुंसी, गांठें, रसौली, जो कुछ भी इनके शरीर में बीमारी है वो धुआं बनकर उड़ जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। जो ये चल नहीं सकते ये चल नहीं पाए, जो व्हील चेयर में वो व्हील चेयर से उठ खड़े हो और चले फिरे यीशु मसीह के नाम में। हे पिता परमेश्वर, जिनको दिखाई नहीं देता, आंखों में जो भी समस्या है, ग्लोकोमा है, पथरी है, आंखों में चश्मा लगा वो उतर जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। सालों साल का श्राप इनके ऊपर से खत्म हो जाए, टूट जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हे पिता परमेश्वर, जो ये बोल नहीं सकते ये बोल नहीं पाए, जो चल नहीं सकते वो चल नहीं पाए, जो कुछ ये नहीं कर सकते वो करने लगे यीशु नासरी के नाम में। क्योंकि वचन में लिखा है, अंधे देखते हैं, गूंगे बोलते हैं, बहरे सुनते हैं, लंगड़े चलते हैं, कोढ़ी पाकशात किए जाते हैं, मर-, मरे हुए मुर्दे जलाए जाते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हे पिता, आपके नाम में ही सामर्थ्य है पिता, इन भाई और बहन के शरीर में जो भी बीमारी है वो बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। इनके शरीर में जो दुर्बलता है, जो शैतान इनके शरीर में जो भी दुर्बलता डाली है पिता, जो इनको बाल झड़ता है, चाहे इनका चेहरा में जो भी दाग है, जो भी समस्या है पिता, वो जड़ से खत्म हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हे पिता परमेश्वर, जो भी शैतान इन्हें बार बार इनके घरों में एक्सीडेंट करा रहा है, उस एक्सीडेंट कराने वाली आत्मा को अधिकार के साथ डांटती हूँ, खड़ जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से, बांध देती हूँ, जला देती हूँ, अंधा कर देती हूँ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। इनके घर परिवार की आप रक्षा रखवाली करे पिता, जहाँ कहीं भी ये रहते हैं उनके घर के चारों तरफ सातों स्वर्गदूतों का पहरा लगा दिया जाए। इनके घर के चारों ओर अग्नि में रथ और अग्नि में घोड़े हो, हर दुष्ट कार्य से, हर अंधकार की शक्तियों से छूट जाए और आजाद हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हे पिता परमेश्वर, जो इनके मन में जो शैतान सुसाइडल थॉट्स डालता है, आत्महत्या के विचार जो इनके मन में आते हैं, उसे कैंसिल कर देते हैं यीशु मसीह के नाम में। हर वो बुरे विचार जो शैतान इनके मन में जो बीज बो देता है, उस बीज को उखाड़ कर फेंक देते हैं, नष्ट कर देते हैं यीशु नासरी के नाम में। सारे सुसाइडल थॉट्स कैंसिल हो जाए यीशु मसीह के नाम में। हे पिता परमेश्वर, आप इन्हें अपने शांति दे यीशु नासरी के नाम में, ताकि ये हर प्रकार के बुरे विचारों से बचे यीशु मसीह के नाम में। हर आत्महत्या कराने वाली आत्मा को आग लगा देते हैं, अंधा कर देते हैं और बांध देते हैं यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। और प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर, जो भी इनकी, अ, डिप्रेशन में है, जो ये शैतान ने इन्हें डिप्रेशन में डाल रखा है, ओवर थिंकिंग करते हैं ज़्यादा, जो इनके मन में चिंताएं हैं और जो इनका मन जो शैतान भटकाता है वो स्थिर होने पाए। लिखा है वचन में, हे पिता इनके अंदर शुद्ध मन उत्पन्न करे और इनके भीतर स्थिर आत्मा नए सिरे से उत्पन्न करे पिता, इनके मन को नया करें, इनकी आत्मा को, इनके आत्मा को आप नया करें, ताकि इनका मन आपकी ओर एकाग्र हो, आपकी स्तुति और महिमा करे यीशु मसीह के नाम में। जो इन्हें शैतान पास्ट की ओर ले जाता है, इनके अतीत की ओर जो शैतान इन्हें पीछे खींचता है कि वो वैसे ही काम करे जैसे पहले ही करते थे पिता, जो ये पहले काम करते थे वो दोबारा करने ना पाए, इनके लिए सब कुछ नया हो जाए yeshumasih के नाम में। और आप इन्हें पास्ट से बाहर निकाले पिता, ताकि आपकी नाम की स्तुति और महिमा करे। हालेलुया पिता परमेश्वर, जो भी इनके मैरिज में रुकावट है, जो शैतान इनके शादी में रुकावट डालता है, जो इनका बार बार रिश्ता टूट जाता है, इनकी शादी नहीं हो रही, उनकी शादी होने पाए yeshumasih के नाम में। हर वो रुकावटें इनके जीवन से दूर हो जाए, जो पहाड़ बनकर इनके सामने है वो उखड़ जाए और समुद्र में चले जाए, वो पहाड़ उखड़ कर समुद्र में चले जाए yeshumasih के सामर्थ्य नाम में। और इस सारी रुकावटें दूर हो जाए। जो भी इनके अंदर पिता परमेश्वर बुरी आदतें हैं पिता, वो सारी बुरी आदतें खत्म हो जाए yeshumasih के नाम में। चाहे वो कोई भी ऐसा पाप है पिता जो ये बार बार करते हैं पिता, उससे भी आज़ाद हो जाए। जो इनके अंदर नशा कराने वाली आत्मा है, जो शराब की नशा करते हैं, ड्रग्स कर, ड्रग्स लेते हैं, चाहे स्मोकिंग करते हैं पिता, धूम्रपान जैसा भी नशा है उससे ये आज़ाद हो जाए, आज़ाद हो जाए। हर नशा कराने वाली आत्मा को फायर करते हैं और अंधा कर देते हैं, बांध देते हैं yeshumasih के नाम में। हे स्वर्गीय पिता परमेश्वर, जो भी इनका शैतान इन्हें बच्चा होने नहीं दे रहा है, जो इनके अंदर बांझपन है पिता, वो खत्म हो जाए यीशु नासरी के नाम में। इनके बंद कोख को खोल दिया जाए yeshumasih के सामर्थ्य नाम में, ताकि इन्हें बच्चा हो, इन्हें बच्चे की आशीष मिले yeshumasih के नाम में। जिस तरह से वचन में लिखा है, लड़कों की आनंद करने वाली माता बनाते हैं, ये वचन इनके जीवन में पूरा हो पिता। चाहे इन्हें दो साल से, पंद्रह साल से, दस साल से, जितने भी सालों से इन्हें बच्चा नहीं है, वो बच्चा होने पाए yeshumasih के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया पिता परमेश्वर, जो भी बहन को पीरियड्स में प्रॉब्लम होता है पिता, जो, जो इनको वाइट डिस्चार्ज होता है, लहू बहने का रोग है पिता, चाहे सफ़ेद पानी होता है, इससे ये आज़ाद हो जाए यीशु नासरी के नाम में। जो भी इन्हें पीरियड्स भी इरेगुलर होता है वो रेगुलर होने पाए पिता, इसमें कोई शैतान रुकावट डालने ना पाए, सारे बंद पड़े काम इनके खुल जाए yeshumasih के सामर्थ्य नाम में। आ, इनके शरीर में जो भी दुर्बलता, इस वजह से जो शरीर इनका सूख गया पिता, इनको मजबूत करे, इनको फिजिकली और स्पिरिचुअली मजबूत करे yeshumasih के सामर्थ्य नाम में पिता, ताकि इनका शरीर तंदुरुस्त रहे और आपके नाम की स्तुति और महिमा करे। सोते समय जो ये बुरे सपने देखते हैं, जो शैतान इन्हें बुरे सपने दिखाता है, जो बुरे सपने चाहे इसमें चाहे वो कुछ भी देखे, जो कुआँ में शैतान इन्हें ढकेलता है, चाहे जो शैतान इनका पीछा करता है सपने में, जो इन्हें सांप दिखाई देता है या खुद को ये हानि पहुंचाते हैं सपने में, किसी भी तरह का सपना जो शैतान की ओर से है उसे कैंसिल कर देते हैं। जो शैतान ने इनके सपनों में बीज बो दिया है उस बीज को उखाड़ कर फेंक देते हैं, नष्ट कर देते हैं, भस्म कर देते हैं, जला देते हैं, राख बना देते हैं yeshumasih के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया पिता परमेश्वर, हर वो ड्रीम्स कैंसिल हो जाए yeshumasih के नाम में। दोबारा इन्हें बुरे सपने ना आने पाए। सांप और बिच्छू को पैर तले रौंद देते हैं, जवान सी और अजगर को लताड़ते हैं yeshumasih के नाम में, क्योंकि परमेश्वर ने हमें शत्रु की सारी सामर्थ पर अधिकार दिया है, दुष्ट आत्मा को निकालने का, बीमारों को चंगा करने का, सांपों और बिच्छू को पैर तले रौंदने का अधिकार दिया yeshumasih के नाम में। हालेलुया पिता, जो इन्हें गंदे सपने आते हैं, जो सपने में जो शैतान इन्हें उस्काता है, लुभाता है पिता, भरमाता है, अपनी ओर उस्काता है पिता, ताकि ये पाप में गिरे और गलत काम करे, उस सपनों से भी आप इन्हें फ्री करें, आज़ाद करें yeshumasih के सामर्थ्य नाम में। Fire in the mighty name of Jesus. हर वो ड्रीम्स कैंसिल हो जाए yeshumasih के सामर्थ्य नाम में। हे पिता परमेश्वर, हर ये शैतानी सपना खत्म होने पाए, ताकि इन्हें आप पवित्र सपने दिखाए पिता। इनसे सपनों के द्वारा आज से आप बातें करें पिता, और सपनों के द्वारा पिता परमेश्वर आप इन्हें सही मार्गदर्शन दे, जिस रास्ते पर आप इन्हें ले जाना चाहते हैं उस रास्ते पर आप इन्हें ले चले यीशु मसीह के नाम में। और जो इनके जीवन में जो पैसे से संबंधित जो समस्या है, चाहे इन्होंने कोई लोन लिया है, किसी से उधार लिया है, जो इनके ऊपर बहुत हज़ारों लाखों का जो कर्जा है पिता वो खत्म हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हर एक कर्जा कराने वाली आत्मा को बांध देते, आग लगा देते और अंधा कर देते यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया। पिता परमेश्वर यशायाह पैंतालीस और पैंतालीस का तीन में जिस तरह से लिखा है, मैं तुझे अंधकार में छुपा हुआ और गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन दूंगा। हे पिता परमेश्वर आप इन्हें गुप्त गड़ा धन दे यीशु मसीह के नाम में, ताकि इनके जीवन में जो पैसे से संबंधित समस्या है वो बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। इनके अंदर जो डर की बुरी आत्मा है, जो इन्हें हर बात में, हर काम को करने में जो इन्हें डर लगता है, बोलने में, किसी भी चीज़ को करने में जो इन्हें डर है पिता, वो डर की बुरी आत्मा को फायर करते हैं, आग लगा देते हैं और अंधा कर देते हैं यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया। पिता परमेश्वर, क्योंकि वचन में लिखा है कि परमेश्वर ने भय का नहीं परंतु सामर्थ्य का आत्मा दिया है। हे पिता आप इन्हें सामर्थ्य का आत्मा दे, स्पिरिट ऑफ पावर दे पिता परमेश्वर, ताकि आज से इनके अंदर से हर किसी चीज़ का, किसी इंसान का वो डर खत्म हो जाए यीशु मसीह के नाम में, और ये आपका भय मानने वाले बन जाए यीशु मसीह के नाम में। हे पिता परमेश्वर आपकी पीछे चले, आपकी आज्ञाओं का पालन कर, आपसे प्रेम रख पाए पिता। और इनके अंदर जो शैतान जो क्रोध कराता है पिता, जो बार बार इन्हें गुस्सा आता है पिता, वो गुस्सा इनके अंदर से खत्म हो जाए। हर एक गुस्सा दिलाने वाली आत्मा को बांध देते यीशु नासरी के नाम में। आप इन्हें नम्र करें, दीन करें। जो भी जादू टोना, जो जादू टोना इनके परिवार में, इनके जीवन में किया गया यीशु मसीह के नाम में, उसे कैंसिल कर देते हैं, ताकि जो भी जादू टोना, जो भी तंत्र मंत्र की शक्तियाँ इनके जीवन में कार्य कर रही है, जो रुकावट है उस वजह से जो काम इनका सफल नहीं होता, पैसा कमाते हैं लेकिन वो कहीं भी चला जाता है, डॉक्टरों के पास चला जाता है, वो सारा जादू टोना आज इनके अंदर से, इनके जीवन से खत्म हो जाए, कैंसिल हो जाए यीशु मसीह के नाम में। क्योंकि लिखा है याकूब के घराने में कोई तंत्र मंत्र नहीं चलेगा। नहूम पहला अध्याय का बारह में लिखा है, चाहे वे सब प्रकार से सामर्थ्य और बहुत भी हो तो भी वे पूरी रीति से काटे जाएंगे और शून्य हो जाएंगे। इस वचन के द्वारा पिता प्रार्थना करती हूँ कि जो भी जादू टोना, जो भी शैतानी शक्ति या जो दुष्ट आत्मा इन्हें परेशान करी, उसे नष्ट कर देते हैं, काट डालते हैं और शून्य कर देते हैं यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया पिता, क्योंकि यिर्मयाह पहला में ही लिखा है बनाने और बिगाड़ने का अधिकार दे दिया, इसे अधिकार के साथ सारे शैतानी शक्तियों को ढा देते हैं और बिगाड़ते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, नष्ट कर देते हैं, तितर बितर कर देते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हे पिता परमेश्वर, ये दो जो भी दुष्ट आत्मा से ये सालों साल से ग्रस्त है, उससे ये आज़ाद हो जाए, आज़ाद हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। अधिकार के साथ डांटते हर वो अशुद्ध आत्मा जो इनके मनों में है, इनके शरीर में उखड़ कर समुद्र में चले जाए, उखड़ जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में, और दोबारा इनके शरीर में, इनके जीवन में, इनके घर परिवार में कार्य करने न पाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। जो शैतान इन्हें बार बार पाप में गिराता है, जो व्यभिचार पाप ये बार बार करते हैं पिता परमेश्वर, जो शैतान इन्हें उस्काता है पिता, गलत चीज़ों को देखने में ये अपना आंखों को लगाते पिता, इस व्यभिचार पाप से ये आज़ाद हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हर व्यभिचार की बुरी आत्मा को फायर करते हैं, आग लगा देते हैं और अंधा कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं, बांध देते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। शैतान श्रापित है, वो हारा हुआ है और हारा ही रहेगा। शैतान का कोई भी प्लान इनके लाइफ में सक्सेसफुल होने न पाए यीशु मसीह के नाम में। हे पिता परमेश्वर, आप अपना दाहिना हाथ बढ़ाए पिता, इन्हें छू ले, जल लहू और आत्मा द्वारा अग्नि द्वारा छू ले, पवित्र आत्मा इन्हें छू ले और अपनी सामर्थ्य से अपने अभिषेक से आप इन्हें भर दे यीशु नासरी के नाम में। हे पिता परमेश्वर, इन्हें हर बुरी शक्तियों से, हर अंधकार की शक्तियों से इन्हें बचा कर रखे, रक्षा रखवाली करे पिता, ताकि जो ये विश्वास के साथ इस प्रार्थना को सुन रहे और सुनते ही आज़ाद हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। हे पिता परमेश्वर, इन मसीह भाई बहन को आपके बलवंत हाथों में सौंपती हूँ पिता, इनके सभी शरीर के अंगों पर प्रभु यीशु का लहू लगा देते हैं, इनके आंखों पर, इनके हाथों पर, इनके पैरों पर, ताकि ये हाथ से गलत काम ना करे, परंतु आज के बाद ये हाथ जिन भी कामों में लगाए वो सारे काम सफल और आशीषित होने पाए यीशु मसीह के नाम में। ये पैरों से ही गलत रास्ते में जाने ना पाए, इनके कानों को, इनके मुंह को भी ब्लेस करते हैं ताकि मुंह से गलत शब्द ना निकलने पाए यीशु नासरी के नाम में, परंतु आपका वचन इनके मुंह में डाल दिया जाए यीशु नासरी के नाम में। हे पिता परमेश्वर, इनके मनों में, इनके हृदय में आपकी व्यवस्था लिखी हो, आप इन्हें बुद्धि दे, ज्ञान दे, समझ दे और अपने रास्ते में आगे बढ़ाए, अपनी महिमा के लिए, अपने राज्य के लिए इस्तेमाल करें यीशु नासरी के नाम में। इन मसीह भाई और बहन को आपके बलवंत हाथ में सौंपते हैं और यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में विनती को मांगते हैं, आमीन। आज़ाद हो जाए यीशु मसीह के नाम में। विश्वास के साथ जो आप लोगों ने इस प्रार्थना को पूरा सुना है, तो आप लोग मुंह से अंगीकार करें, बोले आमीन, हालेलुया। और आपको ये बोलना है कि मैं चंगा हो चुका हूँ। जैसे आपकी जो भी प्रॉब्लम थी, जो भी समस्या थी आपके शरीर में, आपके जीवन में, उसे बोलना है कि मैं अब कर्जे से आज़ाद हो चुका हूँ, मैं इस बीमारी से ठीक हो चुका हूँ, यीशु मसीह के नाम में परमेश्वर ने मुझे चंगा कर दिया है, आमीन, हालेलुया। तो मेरा विश्वास है कि परमेश्वर ने आज आपके जीवन में बड़े और अद्भुत काम किए हैं और आज के बाद से आप बिल्कुल आज़ाद हो चुके हैं, आपको हंड्रेड परसेंट हीलिंग मिल चुकी है यीशु मसीह के नाम में। तो अब आप लोग मुझे कमेंट कर कर बताएं कि इस प्रार्थना को सुनने के बाद आपने जो विश्वास से सुना, आपको कैसा महसूस हो रहा है, आपको शरीर में कैसा लग रहा है, हल्का लग रहा है, कैसा भी, जैसा भी आपको महसूस हो रहा है, आप लोग नीचे कमेंट कर कर बताएं। और इस प्रार्थना को और भी लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि सामर्थ्य प्रार्थना के द्वारा लोग बचाए जाए, चंगाई को पाए और आज़ाद हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। गॉड ब्लेस यू ऑल. परमेश्वर सभी को आशीष दे।